Hello mommies, welcome to my channel mum and tad. So summers आ गई हैं और समर्स जो होता है वो मॉमीज़ और बेबीज़ के लिए सबसे अच्छा सीज़न होता है, क्योंकि इस सीज़न में हम वेकेशंस पे जाते हैं, नानी के यहाँ जाते हैं और हम मॉमीज़ को भी थोड़ा रिलैक्स मिल जाता है, थोड़ा चेंज मिल जाता है। बट इसी बीच अगर हमारे बच्चों की तबीयत ख़राब हो जाए या उन्हें कोई प्रॉब्लम हो जाए, उससे हमारा ये सारा वेकेशन स्पॉइल हो जाता है। तो जो समर्स में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है बच्चों को वो होती है डीहाईड्रेशन की। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि डीहाईड्रेशन क्या होता है, क्या कॉजेज़ होते हैं इसके, क्या सिम्टम्स होते हैं और हम इसे कैसे ट्रीट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम सब जानते हैं कि बच्चे अपने ही फ़न में, अपनी एक्टिविटी में इतने ज़्यादा बिज़ी होते हैं कि वो अपनी बॉडी में प्रॉपर फ्लूइड इंटेक नहीं लेते या फिर अच्छे से डाइट नहीं लेते हैं, तो बॉडी कुछ इम्बैलेंस हो जाती है, उतने अच्छे से प्रोसेस नहीं करती है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जब हमारी बॉडी से या बच्चों की बॉडी से, या ये कहो बच्चों की बॉडी से जब एक्स्ट्रा वाटर या ज़्यादा वाटर रिलीज़ होता है, तब बच्चों को डीहाईड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। वो थ्रू कैसे भी हो सकता है, यूरिन के थ्रू हो सकता है, स्टूल के थ्रू हो सकता है, वॉमिटिंग के थ्रू हो सकता है, टीयर्स के थ्रू हो सकता है या फिर एक्स्ट्रा स्वेटिंग के थ्रू भी हो सकता है। तो जब बॉडी से इतना ज़्यादा वाटर लेस होता है, क्योंकि बच्चों की बॉडी अभी डेवलप हो रही होती है, उनकी बॉडी में इतनी कैपेसिटी नहीं होती है कि वो इतना ज़्यादा फ्लूइड रिज़र्व कर पाएँ, तो वो फ्लूइड, वो जो वाटर है वो जो निकलता है, उसकी वजह से बच्चों को डीहाईड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। क्योंकि इतना वाटर रिलीज़ होने से बॉडी, पूरी बॉडी की इम्बैलेंस हो जाती है, मेटाबॉलिज्म भी प्रोसेस जो है वो स्लो हो जाता है, उसकी वजह से डीहाईड्रेशन हो जाता है। तो इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, कब ये डीहाईड्रेशन होता है? तो इसके बेसिकली 7 या 8 हो सकते हैं कॉजेज़ जब ये डीहाईड्रेशन बच्चों को हो जाता है। एक तो फीवर, ये जब बच्चों को फीवर होता है, तो जब हमें ही फीवर होता है तो हम कुछ नहीं खाते हैं, तो वही चीज़ बच्चों के साथ भी होती है। वो भी उतना अच्छे से डाइट नहीं लेते, इतने अच्छे से इंटेक्स नहीं लेते हैं फ्लूइड का, उसकी वजह से फीवर की वजह से डीहाईड्रेशन हो जाता है। तो एक होता है फीवर, दूसरा होता है डायरिया। डायरिया में इतना ज़्यादा लूज़ मोशन होते हैं कि बच्चों को डीहाईड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। वॉमिटिंग तीसरा हो गया वॉमिटिंग, स्टमक में प्रॉब्लम, कोई स्टमक में इन्फेक्शन हो जाता है, लेस फ्लूइड इंटेक्स होते हैं, या फिर वेदर बहुत ज़्यादा ह्यूमिड होता है, बहुत हॉट होता है, एक्स्ट्रा स्वेटिंग होती है। जब एक्स्ट्रा भी स्वेटिंग होती है तब भी बहुत ज़्यादा हमारे बॉडी से वाटर निकलता है। तो ये कॉजेज़ हैं जब यूरिन ज़्यादा हो, तो ये कॉजेज़ हैं जब बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है। तो इसके सिम्टम्स क्या हैं, हमें कैसे पता चले कि हम बेबी की बॉडी डिहाइड्रेट हो रही है? तो इसके सिम्टम्स ये हैं कि बच्चों की जो लिप्स हैं और जो स्किन है वो बहुत ड्राई हो जाएगी, माउथ बहुत ड्राई होगा और बहुत कम यूरिन पास करेंगे, 8 और 9 आवर्स में करेंगे भी तो कलर बहुत डार्क होगा उसका, बहुत लो एनर्जी फील करेंगे, कभी-कभी ब्रीथ भी बहुत फास्ट हो जाती है, बहुत फास्ट ब्रीथ लेते हैं, रोते हैं तो उसमें टीयर्स नहीं होते हैं, मतलब जब क्राई करेंगे तो टीयर्स नहीं होंगे। तो ये जो सिम्टम्स हैं उससे पता चलेगा कि बेबी की बॉडी डिहाइड्रेट हो रही है, उसको dehydration हो गया है। अब इसे हम ट्रीट कैसे कर सकते हैं? ट्रीट करते हैं हम उसे प्रॉपर उसकी बॉडी में फ्लूइड देके। वो कैसे? जब हम बच्चों को ORS दे सकते हैं, बच्चों को चीनी और नमक का पानी घर पे मिला के वो दे सकते हैं, एनर्जी ड्रिंक्स दे सकते हैं बच्चों को, फ्रूट्स दे सकते हैं। फ्रूट्स में आप banana, apple, pineapple, strawberry, orange, मतलब कि जिसमें उनके अंदर प्रॉपर वाटर का इंटेक जाए वो फ्रूट्स दे सकते हैं आप। वेजिटेबल प्यूरीज दे सकते हैं, फ्रूट प्यूरीज दे सकते हैं, सूप्स दे सकते हैं बच्चों को, छाछ दे सकते हैं, कोकोनट वाटर दे सकते हैं। योगर्ट भी बहुत अच्छा होता है dehydration के लिए। तो आप ये सारी चीज़ें दे सकते हैं बच्चों को। और कैसे भी करके आपको बच्चों के अंदर बस फ्लूइड का जो इंटेक है वो बैलेंस करना है। और सबसे जो ज़रूरी बात ध्यान रखनी है वो है कि वाटर आप अपने बच्चों को प्रॉपर देते रहिए। अगर वो नहीं भी पीते हैं तो 1-2 शिप उनको ऑफ़र कीजिए हमेशा वाटर। तो इससे क्या है, इतनी समझ में भी dehydration की प्रॉब्लम नहीं होगी। और मैं बोलूँगी कि इसको ट्रीट करने के लिए जो हम वेजिटेबल्स, फ्रूट्स या जो कुछ भी दे रहे हैं वो अगर हम बच्चों को पहले ही दें तो उन्हें ये dehydration की प्रॉब्लम होगी ही नहीं, उन्हें प्रॉपर फ्लूइड जो है वो उनकी बॉडी में रहेगा। सो ये थे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे हम अपने बच्चों के dehydration को रोक सकते हैं, बचा सकते हैं और अपनी समर्स को एंजॉय कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा मेरे नए वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you, bye bye.